Hello everyone, welcome to my channel physics by Neetu. आज हम डिस्कस करेंगे principle of superposition of waves के बारे में। देखो, मैं अपने नेक्स्ट वाले लेक्चर में यंग्स डबल स्लिट एक्सपेरिमेंट को डिटेल में अंडरस्टैंड करेंगे। उसमें जो जो टर्म्स यूज होनी है आज हम उनके बारे में डिस्कस कर लेते हैं, तो आपको नेक्स्ट वाला लेक्चर अंडरस्टैंड करने में ईजी हो जाएगा। देखो, सबसे पहला टॉपिक है principle of superposition of waves. Superposition of waves से क्या मतलब है? अगर आपके पास किसी मीडियम में नंबर ऑफ वेव्स ट्रेवल कर रही हैं और वो सुपरपोज कर रही हैं एक दूसरे को, तो जो रिजल्टेंट डिस्प्लेसमेंट होगी किसी पॉइंट पे एट एनी इंस्टेंट, वो किसके बराबर होगी? Vector sum of displacement due to individual waves. Individual waves की वजह से जो डिस्प्लेसमेंट है उनके वेक्टर सम के बराबर होगी जो आपके पास रिजल्टेंट वेव्स की डिस्प्लेसमेंट होगी। देखो किस तरह से राइट डाउन करेंगे इसे हम। When a number of waves travelling through a medium superpose on each other, the resultant displacement at any point in a given time is equal to the vector sum of the displacement due to the individual waves at that point. मान लो आपके पास इस तरह से है, देखो इस तरह से आपको ज़्यादा क्लियर होगा। मान लो आपके पास एक वेव कौन सी है, ये वाली जो ब्लू कलर में बनाई हुई है, ठीक है, वाई वन इसकी डिस्प्लेसमेंट है और ये सेकंड वाली रेड कलर में है, इसकी डिस्प्लेसमेंट मान लो किसी टाइम पे वाई टू है, ठीक है। तो जो रिजल्टेंट आपके पास वेव आएगी, ये दोनों क्या कर रही हैं, सुपरपोज कर रही हैं एक दूसरे को, ठीक है। तो जो रिजल्टेंट वेव है मान लो वो ये वाली है जो ब्लैक कलर से मैंने बनाई हुई है, ठीक है, ये वाली। तो जो इसकी डिस्प्लेसमेंट होगी मान लो उसे उसे मान रहे हैं वाई, ठीक है, वो किसके बराबर होगी, वेक्टर सम ऑफ जो भी इन इंडिविजुअल वेव्स की वजह से जो डिस्प्लेसमेंट है उनके वेक्टर सम के बराबर होगी वो। तो y equal to किसके बराबर हो जाएगा, जो रिजल्टेंट वाले की डिस्प्लेसमेंट है वो किसके बराबर होगी, y1 plus y2, इस तरह से। देखो ये केस तो कब था, अगर वो दोनों वेव्स, ये वाली जो वेव है y1 और ये जो y2 है जो रेड कलर से है, ठीक है, ये दोनों किसमें सेम फेज में है, देखो सेम फेज में है ना, इस तरह से, जब इसका क्रस्ट और इसका क्रस्ट सेम एक ही जगह पे फॉल कर रहे हैं और इसका ट्रफ और इसका ट्रफ एक ही जगह पे फॉल कर रहे हैं, है ना, सेम फेज में है दोनों ये, ठीक है। तब तो क्या हुआ, जो रिजल्टेंट डिस्प्लेसमेंट होगी वो क्या होगी, सिंपली ऐड होगी, y equal to y one plus y two, इस तरह से हो गया। और उसका एम्पलीट्यूड भी क्या होगा, ज्यादा होगा इन दोनों के कंपेरिजन में, because वो ऐड हो गए हैं, सेम फेज में है दोनों वेव्स। तो इस तरह से जो है हम अप्लाई करते हैं क्या है, principle of superposition of waves, ठीक है। अब अगर वो दोनों वेव्स क्या है, आउट ऑफ फेज है, जैसे मान लो आपके पास फर्स्ट वाली वेव ये वाली ब्लू वाली है, ठीक है, ये क्या है वाई वन, ठीक है, इसकी डिस्प्लेसमेंट वाई वन है और ये रेड वाली इस तरह से है, ये देखो आउट ऑफ फेज है, बट इसका एम्पलीट्यूड क्या है, थोड़ा सा कम है वाई वन के कंपेरिजन में। तो जो इनकी रिजल्टेंट डिस्प्लेसमेंट होगी वो क्या होगी, वो ब्लैक कलर में होगी, because इसका एम्पलीट्यूड ज्यादा था ब्लू वाले का, तो ये रहेगी तो इसी डायरेक्शन में ये वाली ऐसे करके, है ना, पर क्या हो गया, उसका एम्पलीट्यूड कम हो गया रिजल्टेंट का, ठीक है, ये वाला। तो इसे हम कैसे राइट डाउन करेंगे, y इक्वल टू किसके बराबर, y one minus y two, because ये दोनों वेव्स कैसी हैं, आउट ऑफ फेज हैं एक दूसरे से, क्लियर? इस तरह से है। तो देखो अब इसमें होता क्या है कि कुछ कुछ जगह पे हमें क्या मिलेगी, इंटेंसिटी ज्यादा मिलेगी वेव की, लाइट की इंटेंसिटी क्या हो जाएगी, ज्यादा हो जाएगी। लाइट की इंटेंसिटी कब ज्यादा होगी, अगर दोनों वेव्स कैसी हैं, सेम फेज में। देखो सेम फेज में है तो क्या हो रही है, उनकी डिस्प्लेसमेंट ऐड हो जाती है, है ना। तो यहाँ पे क्या हो जाएगी, इंटेंसिटी ज्यादा हो जाएगी। और ये कौन सा केस है, जब एक वेव का क्रस्ट दूसरी वेव के क्रस्ट के ऊपर फॉल कर रहा है और एक वेव का ट्रफ दूसरे वेव के ट्रफ पे फॉल कर रहा है, तो इंटेंसिटी क्या हो जाएगी, लाइट की ज्यादा हो जाएगी और वो एडअप हो जाएँगी, है ना। और अगर दोनों वेव्स कैसी हैं, आउट ऑफ फेज है, और उनका अगर एम्पलीट्यूड भी मान लो सेम है, अगर ये इतने ही एम्पलीट्यूड की यहाँ होती और इतने एम्पलीट्यूड की यहाँ होती तो क्या आना था, y equal to Y one minus Y two, दोनों कैंसिल आउट हो जानी थी पूरी की पूरी। और यहाँ पे इंटेंसिटी कैसी हो जानी, कम हो जानी है इंटेंसिटी। क्लियर हो रही है आपको ये वाली चीज, है ना। देखो यही चीज हमने यहाँ राइट डाउन की है, if y one y two y n are the displacement due to the different wave acting separately, then according to principle of superposition the resultant displacement किसके बराबर आएगा, y equal to उनका वेक्टर सम होगा। ये क्लियर हो गया आपको। इस तरह से अगर वन या टू मार्क्स में आता है तो आप इस तरह से राइट डाउन कर सकते हो principle of superposition of waves. ठीक है, अभी हम आगे हम इसको अंडरस्टैंड करेंगे अच्छे से। देखो तब हम ये वाली टर्म वहां पे यूज करेंगे। अगर हमने क्या कहा, अगर दोनों वेव्स जो हैं वो क्या हैं, सेम फेज में हैं, ठीक है, तो क्या होगा, इसका क्रस्ट एक वेव का दूसरे के ऊपर फॉल करेगा और ट्रफ एक वेव का दूसरे ट्रफ पे फॉल करेगा। उस केस में क्या हो जाएगी, इंटेंसिटी ज्यादा हो जाएगी उसकी, वो एडअप हो जाएँगे, है ना। तो उसको हम क्या बोलते हैं फिर, कंस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस। ये हम अभी आगे अंडरस्टैंड करेंगे। और जहां पे वेव्स आउट ऑफ फेज होती हैं वहां पर क्या हो जाएँगी, ये दोनों क्या हो जाएँगे, कैंसिल आउट हो जाएँगे और इंटेंसिटी क्या हो जाएगी इस केस में, कम हो जाएगी, है ना। तो उसे हम कहते हैं फिर डिस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस। इसलिए डिस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस और ये हो गया कंस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस। डिस्ट्रक्टिव में हम आगे पढ़ेंगे कि उसमें उसे उसे हम क्या कहते हैं, फिर वहां पे डार्क फ्रिंज बनती है। डार्क फ्रिंज मीन्स वहां पे क्या है, इंटेंसिटी जीरो हो गई, because out of phase है दोनों वेव्स जो सुपर, सुपरपोज कर रही हैं। और इसे क्या कहते हैं, कंस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस को हम वहां पे ब्राइट फ्रिंज का नाम देते हैं, because यहाँ पे इंटेंसिटी क्या होगी, ज्यादा होगी। क्लियर? ओके, नेक्स्ट अब देखो coherent source of light. Coherent source of light क्या होता है, अब देखो coherent source of light वो सोर्सेज हैं, अगर आपके पास जो वेव्स हैं वो कैसी आ रही हैं, कोहेरेंट सोर्स से लाइट आने का मतलब क्या है कि जो भी आपके पास दो वेव्स आ रही हैं, ठीक है, दो कोहेरेंट सोर्सेज हैं, उससे मतलब क्या है कि जो भी वेव्स हैं वो कैसे निकल रही हैं, वो उनकी वेवलेंथ भी सेम है, फ्रीक्वेंसी भी सेम है दोनों वेव्स की। जैसे ये वेव्स यहाँ से निकल रही है वाई वन और वाई टू, इनका क्या है, इनकी फ्रीक्वेंसी भी सेम है और उनकी वेवलेंथ भी सेम है, और उनके बीच में जो फेज डिफरेंस है या तो वो जीरो होना चाहिए दोनों के बीच में फेज डिफरेंस, या तो फिर कांस्टेंट फेज डिफरेंस होना चाहिए। इस तरह के सोर्स से जब आपके पास लाइट वेव्स निकलती हैं तो उसे हम कहते हैं coherent source of light. क्या कहते हैं उनके हम, coherent source of light. देखो ये वाला छोटा सा टॉपिक है, आपको ये अंडरस्टैंड होना चाहिए। Two sources of light which continuously emit light waves दो सोर्स ऑफ लाइट जो क्या कर रहे हैं, लाइट वेव्स को एमिट कर रहे हैं। कैसी वाली लाइट वेव्स को? ऑफ सेम फ्रीक्वेंसी होनी चाहिए उनकी, वेवलेंथ भी सेम होनी चाहिए, विद जीरो और कांस्टेंट फेज डिफरेंस। या तो उन दोनों वेव्स के बीच में जीरो फेज डिफरेंस होना चाहिए, वो सेम फेज में होने चाहिए, और अगर फेज डिफरेंस है भी तो वो कैसा रहना चाहिए, कांस्टेंट रहना चाहिए। Constant phase difference between them are called coherent sources. उन्हें हम क्या कहते हैं, कोहेरेंट सोर्सेज कहते हैं। क्लियर है? दो सोर्सेज हैं जहां से वेव्स आ रही हैं, ठीक है, पर वो वेव्स वो, वो कैसे होनी चाहिए, उन वो दोनों वेव्स की क्या वेवलेंथ भी सेम होनी चाहिए, फ्रीक्वेंसी भी सेम होनी चाहिए, और वो दोनों किस फे होनी चाहिए, एक ही फेज में होनी चाहिए। या तो उनके बीच में फेज डिफरेंस हो भी तो कैसा होना चाहिए, कांस्टेंट होना चाहिए। सॉरी, ऐसे वाले सोर्सेज ऑफ लाइट को हम क्या कहते हैं, coherent sources of light. Clear? Okay, अब आया इनकोहेरेंट सोर्सेज ऑफ लाइट क्या है। इनकोहेरेंट सोर्सेज क्या होंगी, जिसमें दोनों वेव्स का क्या होगा, फेज डिफरेंस क्या होगा, सेम नहीं होगा, है ना। देखो, two sources of light which do not emit light waves with a constant phase difference are called incoherent sources. ठीक है, ये आपको सिर्फ याद रखना है होता क्या है coherent sources of light and incoherent sources of light. Next topic है आपके पास interference of light, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। यंग्स डबल स्लिट एक्सपेरिमेंट में भी हम ये चीज़ अच्छे से एक्सप्लेन करेंगे। अभी आप एक बार अंडरस्टैंड कर लो ये होता क्या है interference of light. देखो interference of light क्या है, देखो interference of light क्या है, when two light waves of the same frequency and having zero और कांस्टेंट फेज डिफरेंस। दो वेव्स हैं जिनकी फ्रीक्वेंसी सेम है, वेवलेंथ सेम है, और वो क्या कर रहे हैं, उनके बीच में जो फेज डिफरेंस है वो तो या तो जीरो है या तो कांस्टेंट फेज डिफरेंस है, और वो सेम डायरेक्शन में आपके पास क्या कर रही हैं, वो ट्रेवल कर रही हैं। तो जब वो सुपरपोज करती हैं एक दूसरे को तो क्या होता है, ज, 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 जिस पॉइंट पे वो सुपरपोज करती हैं वहां पे जो इंटेंसिटी है लाइट की वो क्या हो जाती है, रीडिस्ट्रीब्यूट हो जाती है। कहीं पे वो इंटेंसिटी क्या होगी, ज्यादा हो जाएगी मैक्सिमम, और कहीं पे वो इंटेंसिटी क्या हो जाएगी, मिनिमम हो जाएगी। इस फिनोमिना को हम कहते हैं interference of light. क्लियर हो रहा है? एक बार ध्यान से दोबारा सुन लो क्या होता है interference of light. देखो जब भी आपके पास कोई टू वेव्स हैं, वो टू वेव्स कैसी होनी चाहिए, पर सेम फ्रीक्वेंसी की, सेम वेवलेंथ की, और उनके बीच में जो फेज डिफरेंस है या तो जीरो होना चाहिए या तो जो फेज डिफरेंस है वो कैसा होना चाहिए, कांस्टेंट होना चाहिए। देखो ये जो चीज हमने अभी कही, ये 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 कौन से सोर्सेज होते हैं, कोहेरेंट सोर्सेज ऑफ लाइट, है ना। तो यहाँ पे क्या कहना चाह रहे हैं बेसिकली, जो वेव्स हैं वो कैसी होनी चाहिए, उनका सोर्स कैसा होना चाहिए, कोहेरेंट सोर्स।
है ना। तो जब coherent source of light से आपके पास वेव्स निकल रही हैं और वो क्या कर रही हैं, सेम डायरेक्शन में ट्रेवल कर रही हैं, ठीक है, तो वो जब सुपरपोज करती हैं एक दूसरे को, तो क्या कहा इन्होंने, जब भी वो पॉइंट होता है जहां पे वो सुपरपोज करती हैं तो कई जगह पे वहां पे जो इंटेंसिटी है लाइट की वो ज़्यादा हो जाती है और कई जगह पे इंटेंसिटी कैसी हो जाती है लाइट की, कम हो जाती है। इस फिनोमिना को हम कहते हैं interference of Light. देखो किस तरह से राइट डाउन करेंगे, when two light waves of the same frequency and having zero और constant phase difference travelling in the same direction superpose each other, the intensity in the region of superposition gets redistributed, becoming maximum at some points and minimum at others. This phenomena is called interference of light. इसे हम क्या कहते हैं, interference of light. Clear हो गया? आज सिर्फ आपने ये अंडरस्टैंड करना है, ये वाली जो भी आपके पास इसकी स्टेटमेंट है ये आपको लर्न करनी है। क्लियर? ओके। तो देखो अब हमने, अब हमें पता है कि जो interference of Light है, देखो अगर इसमें हम क्या कह रहे हैं, जैसे वो सुपरपोज कर रही हैं जहाँ पे, तो कहीं पे मैक्सिमम इंटेंसिटी आ रही है और कहीं पे मिनिमम। आपने अभी अंडरस्टैंड किया था मैक्सिमम जो आपके पास इंटेंसिटी आएगी वो कब आएगी, जब वो दोनों वेव्स कैसी हैं, एक वाली वेव का क्रस्ट दूसरी वाली वेव के क्रस्ट पे फॉल करेगा और उसी वेव का ट्रफ दूसरी वाली वेव के ट्रफ के ऊपर फॉल करेगा, है ना। तो क्या हो जाती थी, उनकी डिस्प्लेसमेंट उनकी ऐड हो जाती थी, वहां पे इंटेंसिटी की वैल्यू क्या होगी, ज्यादा, है ना। तो उस वाले पॉइंट पे इंटेंसिटी ज्यादा हो जाएगी और इंटेंसिटी कम कब होगी, जब क्या होगा, एक वाली वेव का जो क्रस्ट है वो दूसरी वाली वेव के किस पे आए, ट्रफ पे फॉल करे, है ना। तो उस वाले केस में क्या हो जाएगी, इंटेंसिटी कम हो जाएगी, है ना, जब अगर वो उस तरह से सुपरपोज करेंगे। तो देखो ये था आपके पास interference of Light के बारे में। अब देखो जो हम नेक्स्ट लेक्चर में करेंगे Young double slit experiment. Young double slit experiment में ही क्या हुआ, ये वाली चीज क्या हुई, interference of Light को प्रूव किया कि ये जो लाइट है वो कौन सा फिनोमिना शो करती है, interference of Light का। इंटरफेरेंस जो फिनोमिना है वो शो करती है लाइट। और किस तरह से करते हैं वो हम नेक्स्ट वाले लेक्चर में अच्छे से अंडरस्टैंड करेंगे, ठीक है। और इसी चीज़ से पता चला था फिर कि लाइट का कैसा है, ये प्रैक्टिकली प्रूव हुआ कि जो लाइट है वो कैसी है, वेव नेचर की भी है, है ना। अब because उसने क्या शो किया, इंटरफेरेंस पैटर्न शो किया उसने, लाइट ने, है ना। वो किस तरह से करेंगे अभी वो नेक्स्ट लेक्चर में करेंगे। आज आपने अच्छे से ये वाले जो टॉपिक्स हैं ये एक बार अंडरस्टैंड कर लेने हैं, इनके बारे में एग्जाम में वन और टू मार्क्स का क्वेश्चन आ सकता है। फिर नेक्स्ट वाले लेक्चर में हम अब, अ, यंग्स डबल स्लिट एक्सपेरिमेंट के बारे में डिटेल में अंडरस्टैंड करेंगे। Okay, thank you.